डियर सब्सक्राइबर, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करने वाले C U E T P G application form कैसे फिलअप करेंगे। जितने फ्रेंड कैंडिडेट हैं जो कि सी यू ई टी में एडमिशन लेना चाहते हैं पीजी के लिए फ्रेंड, तो फ्रेंड फाइनली इसका जो कि अप्लाई चालू हो चुका है। कब से स्टार्टिंग डेट है तो फ्रेंड देख सकते हैं 26 दिसंबर 2023 से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट 24 जनवरी तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं 2024। अगर वहीं फ्रेंड फीस की बात करें, जो लास्ट डेट रखा गया फ्रेंड वो 25 जनवरी तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। करेक्शन का भी डेट फ्रेंड पहले ही बता दिया गया है। अगर आपको किसी भी तरह का करेक्शन करना है फॉर्म के अंदर में, अगर आप फॉर्म भरते समय गलती कर देते हैं तो 27 जनवरी से लेकर के आप 29 जनवरी तक फॉर्म को सुधार कर सकते हैं। एग्जाम डेट फ्रेंड आपको 11 से 28 मार्च के बीच में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एडमिट कार्ड आपको सात, सात मार्च को फ्रेंड आपका आ जाएगा 2024। रिजल्ट डेट जो है कि वो भी फ्रेंड आपको जल्द ही देखने के लिए फ्रेंड मिल जाएगा डेट। टोटल फ्रेंड आपको इंडिया के अंदर में टोटल बयालीस यूनिवर्सिटी फ्रेंड दिया गया है। Central university of India total बयालीस आपको यूनिवर्सिटी देखने के लिए मिलता है, जो इसमें फ्रेंड आप जो कि पीजी के लिए एडमिशन लेंगे सीयूईटी की तरफ से। और इसमें जो फ्रेंड आपका टेस्ट होने वाला है कंप्यूटर बेस्ड आपका फ्रेंड टेस्ट होने वाला है सीबीटी। और इसमें फीस की अगर बात करें तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल के लिए छह सौ पचास रुपए है, ओबीसी के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए छह सौ रुपए है और जो कि एससी एसटी कैंडिडेट के लिए साढ़े पाँच सौ रुपए और पीएच कैंडिडेट के लिए भी साढ़े पाँच सौ रुपए यहाँ पे फ्रेंड रखा गया। Additional test paper charge friend अगर आप यहाँ पे देखना चाहते हैं तो उसका भी फ्रेंड यहाँ पे बता दिया गया है। अगर आपका कोई एक्स्ट्रा रहता है पेपर, अगर एक्स्ट्रा पेपर कोई देना चाहते हैं तो उसके लिए दो सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज रहेगा। जनरल अदर कैटेगरी के लिए एक सौ पचास रुपए। तो ये फ्रेंड इसका कुछ नोटिफिकेशन है। जितने भी फ्रेंड सीयूईटी के लिए पीजी के लिए एडमिशन के एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, तो चलिए फ्रेंड आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। कैसे आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिलअप करेंगे तो मैं आपको बताने वाला हूं, तो बिना किसी गलती का फ्रेंड। सबसे पहले फ्रेंड आपको ऑफिशियली वेबसाइट फ्रेंड आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करेंगे डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे फ्रेंड आ जाएंगे। वेबसाइट पे फ्रेंड आएंगे, यहाँ से फ्रेंड देख सकते हैं आपको जो कि नोटिफिकेशन भी यहाँ पे देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है, चेक कर लेंगे आप। यहाँ पे फ्रेंड आपको एक रजिस्टर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर फ्रेंड क्लिक करेंगे आपको एडवर्टाइजमेंट देखने के लिए मिलेगा, यहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, या तो आप सारा चीज को यहाँ पे भी बता दिया गया, जो भी जो डिटेल्स फ्रेंड मैंने आपको पहले बताया वो सारा चीज फीस वगैरह सारा चीज यहाँ पे भी दिया गया, तो आप चेक कर लेंगे अच्छी तरह से नोटिफिकेशन को। सबसे नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे डिक्लेरेशन देंगे और क्लिक here to proceed पे क्लिक कर देंगे। आप सिंपली क्लिक करेंगे फ्रेंड कुछ इस तरह से आपके सामने फॉर्म खुल के आ जाएगा। यहाँ से फ्रेंड आपको कैंडिडेट का पूरा नाम फिल करना है इस वाले बॉक्स में, जो आपका क्लास एक्स यानी कि आपका मैट्रिक सर्टिफिकेट में मार्कशीट में जैसा भी फ्रेंड आपका डिटेल्स है सेम यहाँ पे फ्रेंड आपको फिल करना है। फादर्स का नाम यहाँ पे फिल करेंगे, मदर्स का नाम यहाँ पे फिल करना है आपको। यहाँ पे फ्रेंड आपको गार्जियन का नाम बताना है, तो जैसे गार्जियन में आपका जो भी फ्रेंड है, जैसे आप फादर्स का देना चाहते हैं या फादर्स या मदर्स का देना चाहते हैं तो मदर्स का नाम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ से फ्रेंड बताएंगे, इस तरह से डेट मंथ ईयर्स देखने के लिए मिलता है। जेंडर यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे आप, मेल फीमेल किसका अप्लाई कर रहे हैं। नेशनैलिटी यहाँ से फ्रेंड बताएंगे आप, यहाँ से जो भी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इंडियन है तो इंडियन चूज करेंगे, एनआरआई है तो एनआरआई बताएंगे, या जो भी है इसमें बता देंगे। आइडेंटिटी टाइप में फ्रेंड बताएंगे आपको। यहाँ पे बहुत सारे प्रूफ देखने के लिए मिलता है, जो भी इनमें से बेटर लगता है, जैसे PAN card, school ID card, passport, voter ID card, ration card, बैंक विथ फोटो कॉपी या ड्राइवरी लाइसेंस या अदर कोई गवर्नमेंट आईडी, तो जो भी फ्रेंड आपको देना है। अगर आधार कार्ड लगाना चाहते हैं तो आधार कार्ड के लिए फ्रेंड यहाँ पे अदर वैलिड गवर्नमेंट कोई आईडी को चूज करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड उसका नंबर लिख देंगे। उसके बाद अपना यहाँ से फ्रेंड प्रॉपर एड्रेस बताना होता है आपको, एड्रेस फिल कर देंगे, सब लोकेलिटी जो भी आता है वो बताएंगे, लोकेलिटी क्या है वो बताएंगे, कंट्री फ्रेंड आपका क्या है वो आप यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद स्टेट आपका क्या आता है फ्रेंड यहाँ से देखने के लिए मिल जाता है, स्टेट जो भी आपका नियरेस्ट है, मतलब आपका जो भी एड्रेस है वो फिल कर देंगे। आपका डिस्ट्रिक्ट फ्रेंड जो कौन सा आता है वो यहाँ से बताएंगे, पिन कोड क्या है वो यहाँ से फिल करेंगे। अपना ईमेल आईडी को यहाँ पे फ्रेंड फिल करेंगे, कंफर्म ईमेल आईडी को यहाँ पे डालेंगे, अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे विदाउट कंट्री कोड, मतलब फ्रेंड आपका जो कंट्री कोड नहीं लगाना है, जैसे अगर प्लस नाइन वन जो होता है फ्रेंड ये नहीं लगाना है आपको, सिंपली आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो इस तरह से आपको टाइप करके बता देना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको कंफर्म मोबाइल नंबर को टाइप करना है, अल्टरनेटिव कोई मोबाइल नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ देंगे। उसके बाद अगर आपका फ्रेंड सेम एड्रेस अगर है तो आप यहाँ पे परमानेंट एड्रेस वाले ऑप्शन में टिक कर देंगे। अगर अलग अलग एड्रेस है तो आप सिंपली दूसरा एड्रेस यहाँ पे फिल करेंगे सेम तरीके से, पिन कोड वगैरह स्टेट कंट्री सब सब आपको बताना होता है सेम। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको एक पासवर्ड बनाना होता है, जो कि आपको आठ कैरेक्टर के बीच में पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड कैसे बनाना है फ्रेंड आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, वहाँ पे देख करके अच्छी तरह से पासवर्ड को बना लेंगे। दूसरी बात फ्रेंड यहाँ पे आपको कंफर्म पासवर्ड करना होता है, उसके बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन बताना होता है, इनमें से सेलेक्ट कर लेंगे जो भी फ्रेंड आपका पेट नेम है या जो भी आपको सेव बेटर लगता है इनमें से चेक करके यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको जैसा कैप्चा देख रहा है यहाँ पे फ्रेंड आपको सेम कैप्चा यहाँ पे फ्रेंड टाइप करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सारा डिटेल्स को फ्रेंड अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिल करेंगे, उसके बाद ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे फ्रेंड आप सबमिट पे क्लिक करते हैं, सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपका यहाँ पे फ्रेंड रिव्यू करने के लिए बोला जाता है। फ्रेंड आप प्रीव्यू कर लेंगे अच्छी तरह से, आपका सारा डिटेल्स यहाँ पे फ्रेंड खुल के आ जाता है। जो भी डिटेल्स आपने फिल किया सभी को अच्छी तरह से मिला लेना है। स्क्रॉल करके आप नीचे आ जाएंगे, नीचे आएंगे फ्रेंड आपका सारा डिटेल्स सही, तो सिंपली फ्रेंड आपको यहाँ पे सभी ऑप्शन पे आपको इस तरह से टिक कर देना है। देख सकते हैं आपका जितने भी यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है, mobile number, address, date of birth, आपका नाम, फादर्स नेम, ईमेल आईडी, सारा चीज को फ्रेंड यहाँ पे टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देना है और यहाँ पे submit and send OTP to mobile पे क्लिक करना है। अगर कहीं भी आपको लगता है कि कुछ डिटेल्स गलत कर दी तो यहाँ पे आपको एक एडिट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो आप यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके सुधार कर सकते हैं। अगर आप ओटीपी वेरिफिकेशन कर लेते हैं तो उसके बाद कोई भी आप सुधार नहीं कर सकते, तो इसलिए अच्छी तरह से आप चेक कर लेंगे और डिक्लेरेशन देंगे। सबमिट पे सिंपली आप क्लिक करेंगे, कंफर्मेशन पूछेगा, ओके पे आप क्लिक कर देंगे। आपके मोबाइल नंबर पे फ्रेंड कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी चले आते हैं। ओटीपी को फ्रेंड यहाँ पे आपको फिल करना है, जैसे कैप्चा देख रहे हैं वो आपको यहाँ पे फ्रेंड फिल करना है। उसके बाद सिंपली सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। सिंपली फ्रेंड नीचे आएंगे, यहाँ से फ्रेंड आपको अपना ईमेल आईडी को भी वेरीफाई करना होता है। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको सिंपली क्लिक करना होता है। पहले मैं ईमेल को वेरीफाई कर लेता हूँ फ्रेंड, यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे आप ईमेल वेरीफाई पे फ्रेंड आप जैसे क्लिक करते हैं यहाँ से फ्रेंड आपका ईमेल आईडी देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे फ्रेंड कंफर्म ईमेल आईडी में फ्रेंड आपको अपना ईमेल आईडी को टाइप करके बताना है, जो आपका ईमेल आईडी है यहाँ पे टाइप करेंगे और जैसा फ्रेंड आपका कैप्चा देख रहे हैं कैप्चा को यहाँ पे टाइप करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड आपको वेरीफाई पे सिंपली क्लिक करना है। आपके ईमेल आईडी पे फ्रेंड कोड आ जाता है, आपको यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं कोड वाले ऑप्शन में सिंपली कोड टाइप कर देना है। उसके बाद जैसा कैप्चा दिख रहा है कैप्चा को यहाँ पे फ्रेंड टाइप करेंगे, आपका ईमेल आईडी देखने के लिए मिलता है। जो वेरिफिकेशन कोड आता है फ्रेंड यहाँ पे डाल देंगे अच्छी तरह से। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। वेरीफाई पे फ्रेंड क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे आप वापस इसी डैशबोर्ड पे आ जाते हैं और यहाँ पे आपका ईमेल भी टिक दिखा रहा है, मोबाइल नंबर भी टिक दिखा रहा है। अब आपको फ्रेंड यहाँ से फॉर्म फिलअप करना कंटिन्यू करना है। सिंपली कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, आपके सामने डैशबोर्ड इस तरह से फॉर्म फिलअप के लिए खुल के आ जाता है। आपको फ्रेंड थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ से फ्रेंड आपको एक बार जेंडर का वापस से कंफर्म करना है, देख सकते हैं। उसके बाद नेशनलिटी आपका सिलेक्टेड रहता है। आपको यहाँ से फ्रेंड कैटेगरी बताना है आप किस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं। ओबीसी वाले कैंडिडेट को एनसीएल सर्टिफिकेट देना होगा और बाकी एक कैटेगरी को ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट, बाकी एससी एसटी कैंडिडेट को जो कि कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है। यहाँ से पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस करके बताएंगे, नहीं तो नो पे आप क्लिक कर देंगे। यस करेंगे तो उसका डिटेल्स फ्रेंड पूछा जाता है, आप उसका सर्टिफिकेट बताएंगे, नहीं है तो किस टाइप के आप जो कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो वो बता देंगे, नहीं तो सिंपली नो पे क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे फ्रेंड, यहाँ से आपको फादर्स का क्वालिफिकेशन बताना है। फ्रेंड आपके फादर्स कितने पढ़े लिखे हैं, जो इंटरमीडिएट हैं या फिर मैट्रिकुलेशन है, ग्रेजुएट हैं, तो जो भी है फ्रेंड इनमें से आपको यहाँ पे इस तरह से बता देना है। आपके फादर फ्रेंड क्या करते हैं, जैसे बिजनेसमैन है या फिर कोई medical line, engineer, government servant या जो भी फ्रेंड वो यहाँ से बताएंगे, या अदर में से अदर है या सेल्फ डिफरेंस है, कुछ भी है, या अगर कुछ नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नोट अप्लीकेबल चूज करेंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे मदर्स का क्वालिफिकेशन बताएंगे कि आपके मदर्स कितने पढ़े लिखे हैं, वो यहाँ से फ्रेंड इस तरह से आपको जो कि सेलेक्ट करना है। उसके बाद मदर्स का बताएंगे कि मदर्स क्या करते हैं, या किसी भी तरह का जॉब या स्कूल टीचर या कोई भी मेडिकल लाइन, बिजनेस लाइन कुछ भी है तो बताएंगे, नहीं कुछ अगर कुछ नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पे नोट अप्लीकेबल को चूज करना है। तो इस तरह से फ्रेंड आपको डिटेल्स को फिल करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको फैमिली इनकम बताना है। फ्रेंड आपका एनुअल इनकम क्या आता है तो वो आप यहाँ से फ्रेंड बता देंगे, जो भी आपका आता है 1 से 2 लाख या 2 से 3 लाख या आपका जो कि 5 लाख या 8 लाख एबव, तो जो भी आता है फ्रेंड वो वो आप यहाँ से इस तरह से बता देंगे। उसके बाद पूछा जाता है क्या आप जो कि ट्विन ब्रदर सिस्टर हैं, तो आप अगर हैं तो यस करके बताएंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। डोमिकल स्टेट फ्रेंड बताएंगे आपका जो कि स्टेट कहाँ पड़ता है, तो वो अपना स्टेट यहाँ से फ्रेंड बताएंगे। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि डिसेबिलिटी बताना है कि आप किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे आप क्लिक करेंगे। प्लेस ऑफ रेसिडेंटल आपको बताना है कि आप अर्बन से आते हैं या रूरल से, आप गाँव या शहर से आते हैं, तो जो भी आप आते हैं वो फ्रेंड यहाँ पे आपको बता देना है, रूरल या गाँव से आप जो भी आते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको जो है कि प्रीफरेंस बताना है कि आप स्टडी कैसे करते हैं, जैसे सेल्फ या इंडिविजुअल या ऑनलाइन क्लासेस, तो इस तरह से आपको फ्रेंड बताना है। तो आप सेल्फ हैं तो सेल्फ चूज कर लेंगे। मीडियम ऑफ स्टडी एग्जामिनेशन, तो आपको यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज देखने के लिए मिलता है, जो भी इनमें से आपको बेटर लगता है या जिस भी लैंग्वेज में आप एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर नीचे आएंगे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे फ्रेंड, यहाँ से फ्रेंड पूछा जाता है कि आप जो कि गरीबी रेखा से फ्रेंड नीचे आते हैं तो यहाँ पे फ्रेंड आपको बताना है कि आप गरीबी रेखा से अगर नीचे आते हैं तो यहाँ पे बता, नो करके बताएंगे, अगर आते हैं तो यस करेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड यहाँ से बताएंगे। यहाँ से फ्रेंड आपको कश्मीरी दंगों में किसी भी तरह का आप जो कि माइग्रेट हैं तो बताएंगे, नहीं है तो नो पे आप क्लिक करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे आप क्लिक कर देंगे। किसी भी तरह का क्लेम कोटा एनसीसी कोटा से अगर आप आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे आप क्लिक करेंगे। क्लेम फॉर स्पोर्ट कोटा से अगर आप विजिट करते हैं तो बताएंगे यस करके, नहीं तो नो पे आप क्लिक कर देंगे। तो ये सारा चीज फ्रेंड आप बता देंगे कि are you ward of university employ, आप यूनिवर्सिटी में कोई भी यूनिवर्सिटी में आप किसी भी तरह का एम्प्लॉय हैं तो बताएंगे, नहीं तो नो पे आप क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सारे डिटेल्स को अच्छी तरह से फिल करने के बाद सेव पे फ्रेंड क्लिक करेंगे। आपके सामने जो भी डिटेल्स आपने अब तक फिल किया वो सभी को आपको एक बार वेरीफाई करने के लिए बोला जाता है, वेरीफाई कर लेंगे। स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे, नीचे आएंगे फ्रेंड सारा चीज सही तो सिंपली यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे आप क्लिक करेंगे। अगर कुछ भी आपको अपडेट करना है तो यहाँ पे अपडेट वाले पे डिटेल्स पे क्लिक करके अपडेट या सुधार कर सकते हैं। तो सिंपली मैं प्रोसीड कर देता हूँ, सिंपली आप फ्रेंड कर देंगे प्रोसीड। नेक्स्ट करेंगे फ्रेंड, अगले स्टेप में आपको यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल्स फिल करना है। आपको क्लास टेन का यहाँ पे फ्रेंड डिटेल्स को फिल करना है। रिजल्ट स्टेटस फ्रेंड बताएंगे, आप यहाँ पे सिंपली पास चूज करेंगे। किस साल फ्रेंड आपने पास किया वो आपको यहाँ से फ्रेंड इस तरह से बताना है। आपका जो कि क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन क्या था टेन, जैसे आपका फर्स्ट में टेन होगा तो टेन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको फ्रेंड बोर्ड का नाम बताना है कि आप किस बोर्ड से फ्रेंड आपने पास आउट किया, तो आपको बोर्ड का नाम काफी सारी देखने के लिए मिल जाएगा, सेलेक्ट कर लेंगे। स्कूल कॉलेज का नाम फ्रेंड एंड एड्रेस के साथ आपको यहाँ पे फिल करना है, या तो एड्रेस या स्कूल कॉलेज का नाम फिल करेंगे। उसके बाद स्कूल कॉलेज का फ्रेंड पिन कोड क्या आता है वो आपको यहाँ पे बताना है। रोल नंबर क्या है फ्रेंड वो आपको फिल करना है। रिजल्ट मोड फ्रेंड बताना है कि आपका परसेंटेज है या फिर ग्रेड है। परसेंटेज जो भी चूज करेंगे। उसके बाद मैक्सिमम मार्क आपका कितना है तो वो बताएंगे। ऑप्टिकल मार्क फ्रेंड कितना था वो बताएंगे। परसेंटेज आपका आ जाएगा कुछ इस तरह से। आप अगर फिल करेंगे तो आपका फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे परसेंटेज ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा कुछ इस तरह से। कुछ इस तरह से फ्रेंड देख सकते हैं आपका परसेंटेज आ जाता है। जैसे आपका जो कि मैक्सिमम मार्क्स में जो फ्रेंड आपका बोर्ड का जो एग्जाम होता है वो फ्रेंड यहाँ पे बताना है। बोर्ड ने जैसे आपका पाँच सौ का एग्जाम लिया और आपको जो लिखित में नंबर आया फ्रेंड जो जो आपने पास आउट हुए हैं जितना में तीन सौ साठ में, तो आपको यहाँ पे इस तरह से आप बता देंगे आपका परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड। उसी की तरह सेम तरीके से फ्रेंड आपको इंटर का फिल करना है, अपना रिजल्ट मोड बताएंगे पास, उसके बाद किस साल फ्रेंड आपने पास किया वो आपको फ्रेंड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद आपका एग्जाम क्वालिफिकेशन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, बोर्ड का नाम फ्रेंड बताएंगे आप किस बोर्ड से आपने पास आउट किया हुआ है तो वो आपको फ्रेंड यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। आप यहाँ से फ्रेंड सेलेक्ट करके बताएंगे स्कूल का नाम, पिन कोड, रोल नंबर, अपना रिजल्ट मोड बताएंगे। सेम तरीके से फ्रेंड फिल करना है। ग्रेजुएशन का फ्रेंड आपको यहाँ पे सेम तरीके से फिल करना है कि आपने B A B S C B com क्या किया हुआ है वो बताएंगे। आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो भी इनमें से क्या वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद रिजल्ट बताएंगे आप पास है या फिर अपेयरिंग, तो यहाँ से चूज कर लेंगे। उसके बाद किस साल फ्रेंड आपका रिजल्ट हुआ था वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, बताएंगे। आपका फ्रेंड इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी क्या था, जो भी यूनिवर्सिटी होगा आपका वो बताएंगे। अगर इसमें से फ्रेंड आपको नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे एक अदर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, अदर वाले ऑप्शन पे डाल करके यहाँ पे आप अपना यूनिवर्सिटी का नाम टाइप करेंगे। उसके बाद यूनिवर्सिटी का कॉलेज का जो भी फ्रेंड आपका एड्रेस है वो यहाँ बताएंगे, रोल नंबर बताएंगे, रिजल्ट मोड जो भी है वो बताएंगे, अपना टोटल नंबर आपका फ्रेंड कितना का एग्जाम हुआ था वो फिल करेंगे, इस तरह से कुछ बताएंगे। उसके बाद आपका टोटल जितना भी आपका फ्रेंड नंबर प्राप्त हुआ है वो आप यहाँ पे इस तरह से फिल करेंगे, आपका परसेंटेज आ जाएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपको सिंपली यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है सारा डिटेल्स को अच्छी तरह से फिल करने के बाद। क्वालिफिकेशन डिटेल्स फ्रेंड बताने के बाद अगले स्टेप में फ्रेंड आपको इसको भी वेरीफाई करना होता है, सारा डिटेल्स को चेक कर लेंगे, सारा चीज सही है तो सिंपली आपको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर कहीं भी कुछ भी फ्रेंड मिस्टेक लगता है तो यहाँ पे अपडेट वाले पे क्लिक करके आप सुधार कर सकते हैं। सिंपली जैसे आप नेक्स्ट करते हैं, सेव करने के बाद वापस आप अभी यहाँ पे आते हैं, नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको जो कि प्रोसीड करना है। अगर कुछ गलत है तो सुधार कर लेंगे, नहीं तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप। नेक्स्ट पे फ्रेंड क्लिक करेंगे। अगले स्टेप में फ्रेंड आपको यहाँ से जो कि examination centre details friend fill करना है, एग्जाम सेंटर आपको फ्रेंड बताना है। दो रेफरेंस मिलता है देखने के लिए, आपको जहां भी फ्रेंड नियरेस्ट लगता है वो आप यहाँ पे फ्रेंड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना स्टेट बताएंगे, उसके बाद यहाँ से स्टेट के अंदर सिटी बताएंगे कि आप अपना कौन से सिटी में एग्जाम सेंटर रखवाना चाहते हैं। सिंपली फ्रेंड यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको फिल कर देना जो भी आपको नियरेस्ट लगता है। तो कुछ इस तरह से फ्रेंड आपको देखने के लिए फ्रेंड मिलता है, अपना यहाँ से बताएंगे, जो भी आपको नियरेस्ट लगेगा फ्रेंड सेलेक्ट कर लेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे फ्रेंड। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड सिंपली आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे फ्रेंड, उसके बाद वेरीफाई करेंगे। आपको कुछ भी अगर लगता है कि चेंज कर सकते हैं तो अभी भी चेंज कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली यहाँ पे proceed to next selection section वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करेंगे फ्रेंड, अगले स्टेप में फ्रेंड यहाँ से आपको फ्रेंड सेलेक्ट यूनिवर्सिटी नेम, आपको फ्रेंड किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है। बहुत सारे फ्रेंड ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं जो भी इंडिया के अंदर में फ्रेंड यूनिवर्सिटी कंडक्ट करवाते हैं। तो आपको फ्रेंड जो भी बेटर लगता है अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड यहाँ से यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से आप सेलेक्ट कर लेंगे। बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहे हैं आपको। आपको जिसमें भी फ्रेंड एडमिशन के लिए अप्लाई करना है फ्रेंड वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको प्रोग्राम नेम बताना है कि आपका फ्रेंड जो ऑनर्स है, जो भी आप ऑनर्स कर रहे हैं, जो भी आपका फ्रेंड सब्जेक्ट है, प्रोग्राम है, तो वो आपको फ्रेंड यहाँ से इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। आप उसको फ्रेंड यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। सिंपली ऐड पे आपको क्लिक कर देना है। ऐड पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे फ्रेंड ऐड हो जाएगा। अगर आप दूसरा भी चाहते सेलेक्ट करने के लिए तो यहाँ से इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाता है। आप सेलेक्ट करेंगे, फिर से अपना जो भी फ्रेंड आपका प्रोग्राम है आपको फ्रेंड कॉलेज के अकॉर्डिंग फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलता है। देख सकते हैं आपको अगर दूसरा कॉलेज सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग फ्रेंड आपको यहाँ पे प्रोग्राम देखने के लिए मिलेगा, यूनिवर्सिटी और आपको जो कि प्रोग्राम हर एक कॉलेज में अलग अलग सब्जेक्ट वाइज आपको देखने के लिए मिलता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड चेक कर लेंगे, जो भी आपको लगता है ये ये सब्जेक्ट आपका इसमें है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और सिंपली ऐड पे आपको क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको नीचे आएंगे, यहाँ से friend university program select preview simply click कर देना है। इस पे क्लिक करेंगे फिर नीचे आएंगे, सारा चीज आपका सही है फ्रेंड। तो आपको सिंपली यहाँ पे अगर कुछ भी अगर लगता है चेंज करना है यूनिवर्सिटी तो चेंज कर सकते हैं अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, नहीं तो सिंपली यहाँ पे प्रोसीड नेक्स्ट पे आप सिंपली क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, यहाँ से फ्रेंड आपको जो सेलेक्ट टेस्ट पेपर फ्रेंड बताना है, सब्जेक्ट आपको यहाँ से देख सकते हैं चार ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। आपको यहाँ से फ्रेंड सेलेक्ट कर लेना है कि आपको जो कि किस पेपर का फ्रेंड आपको जो एग्जाम सिलेक्शन करना है, किसके लिए आपको तैयारी करना है, तो वो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल, मिल जाता है। सारा सब्जेक्ट आपको यहाँ से चार सब्जेक्ट को चूज करके फ्रेंड बताना है। जो भी आपका सब्जेक्ट है तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं।
आपको देख, देखने के लिए मिल जाएगा। आप अपना सब्जेक्ट को यहाँ पे फ्रेंड चूज कर लेंगे। इस तरह से फ्रेंड आपको सब्जेक्ट बता देना है फ्रेंड, जो भी आपको फ्रेंड सब्जेक्ट रखना है टेस्ट के लिए अपना सब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। सिंपली नीचे आएंगे फ्रेंड, उसके बाद यहाँ से आपको डिक्लेरेशन देना है, सेव पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। सेव वाले बटन पे फ्रेंड आप क्लिक करेंगे, सारा चीज सही, तो सिंपली यहाँ पे फिर से आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अगले स्टेप में फ्रेंड आपको यहाँ से फोटो अपलोड करना है और सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो का साइज फ्रेंड आपको 10 से 200 केबी के बीच में रखना है। सिग्नेचर का साइज फ्रेंड 4 से 30 केबी के बीच में रखना है। सेलेक्ट करेंगे फ्रेंड, आपका यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद स्टार्ट अपलोड पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है, अपलोड हो जाएगा फ्रेंड। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे प्रोसीड टू प्रीव्यू सेक्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद फ्रेंड जैसे आप प्रोसीड करते हैं, प्रोसीड करने के बाद फ्रेंड आपके सामने पेज प्रीव्यू फ्रेंड खुल के आ जाता है। सिंपली फ्रेंड सारा डिटेल्स को आपको एनालाइज करने है, चेक कर लेना है अच्छी तरह से। और नीचे आएंगे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे फ्रेंड, नीचे आने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे साइड में फ्रेंड आपको सभी में डिक्लेरेशन देना होता है। देख सकते हैं इस तरह से आपको सभी में फ्रेंड डिक्लेरेशन देना और भी फ्रेंड ऊपर में जो कि वहाँ पे पर्सनल डिटेल्स के सामने है तो इसलिए मैं उसे हाइड करके रखा हूँ। आपको सभी में फ्रेंड नीचे चेक कर लेना अच्छी तरह से, जहां जहां आपको डिक्लेरेशन देना है सभी में डिक्लेरेशन देने के बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है। अगर आपको कहीं भी कुछ भी मिस्टेक लगता है, क्योंकि फ्रेंड पेज प्रीव्यू है, आपको चेक कर लेना अच्छी तरह से, सारा डिटेल्स को चेक कर लेंगे। कहीं कुछ भी मिस्टेक लगेगा तो आप यहाँ पे अपडेट वाले पे डिटेल्स पे क्लिक करके अपडेट एप्लीकेशन फॉर्म पे तो सुधार कर सकते हैं, नहीं तो डिक्लेरेशन देके प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे आप। प्रोसीड पेमेंट करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं आपका जो फ्रेंड पेमेंट लग रहा है अमाउंट वो आपको फ्रेंड यहाँ पे देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है। टोटल जितने भी सब्जेक्ट वाइज आप सेलेक्ट करते हैं सब्जेक्ट वाइज आपको फ्रेंड यहाँ पे फीस लगता है, आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद आपको जो कि यहाँ पे सिंपली आप अगर एच डी एफ सी से पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके थ्रू जाएंगे, या फिर आप स्टेट बैंक के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो आप जो कि एस बी आई के थ्रू जाएंगे। जो भी बेटर लगता है सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे फ्रेंड यहाँ से आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, जो भी इनमें से बेटर लगता है या यूपीआई ऑप्शन मिलता है आपको फ्रेंड जो बेटर लगता है क्लिक कर देंगे। मैंने यूपीआई पे क्लिक किया और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं क्यूआर कोड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, सिंपली इस पे क्लिक करेंगे। आपके सामने फ्रेंड क्यूआर कोड कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाता है, सिंपली स्कैन करेंगे, पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड आपको 10 सेकंड वेट करना है, कहीं भी बैक या रिफ्रेश कुछ भी नहीं करना है आपको। आप जैसे पेमेंट कटाते हैं फ्रेंड स्कैन करके आपको थोड़ा सा वेट करना है 10 से 20 सेकंड, आपको वापस से रिडायरेक्ट कर देगा होम पेज पे, आपको पेमेंट स्लिप मिल जाएगा और जो कि रिसीविंग के लिए रिडायरेक्ट कर देगा। वहां से आप अपना एप्लीकेशन स्लिप को डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो ये फ्रेंड कंप्लीट प्रोसेस था CUET PG admission के लिए फ्रेंड। तो I hope कि आपको वीडियो फ्रेंड अच्छा लगा फ्रेंड। अगर वीडियो फ्रेंड अच्छा लगा तो एक लाइक करके बताएं। चैनल पे फ्रेंड नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले। मिलते फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए thank you so much friend. ये इससे बेटर फ्रेंड आपको वीडियो कहीं नहीं मिलेगा, जो फ्रेंड मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक टॉपिक को अच्छी तरह से समझाया और कवर किया है। तो प्लीज फ्रेंड चैनल पे नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले और जरूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ।